अगर सक्सेस पाना है तो इन पांच बातों को अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दीजिए। नंबर वन, मुझसे नहीं होगा। नंबर टू, लोग क्या कहेंगे। नंबर थ्री, मेरा मूड नहीं है। नंबर फोर, मेरी किस्मत ही ख़राब है। नंबर फाइव, मेरे पास समय ही नहीं है। परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। वो लोग रहते हैं खामोश अक्सर, ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं। सो फ्रेंड, इसी पॉजिटिव थॉट के साथ स्टार्ट करते हैं अपना new vlog. Hello friends, how are you guys? Hope you all are absolutely fine. We are also fine here. So friend, morning time से स्टार्ट कर रही हूँ व्लॉग और ये है लगभग छः बजे का टाइम। सुबह पाँच बजे उठने के बाद, फ्रेशन अप होने के बाद मैं लग जाती हूँ काम और सुबह की मॉर्निंग का आगाज़ करते हैं फुल एनर्जी के साथ। ये लगभग छः बजे का टाइम है, तो यहाँ मैंने क्लीनिंग वगैरह कर ली है। बच्चों की जो है वो विंटर वेकेशन चल रही है, तो अभी स्कूल नहीं जा रहे हैं, वो घर पर ही हैं। तो जब तक सब उठते हैं तब तक मैं क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो यहाँ आज मुझे मलाई भी चलानी थी, तो आ, मैंने रात ही मलाई निकाल के रख दी थी फ्रिज में से, क्योंकि फ्रिज की ठंडी मलाई चलाने में ज़रा परेशानी होती है। तो मैं एक दिन पहले नाइट में मलाई निकाल के रख देती हूँ, जिससे जो है वो आसानी से मक्खन निकल आता है इसका। तो ये बढ़िया ट्रिक है विंटर में मलाई से मक्खन निकालने की। एक दिन पहले जो है आप मलाई फ्रिज से बाहर निकाल के रख दें और मॉर्निंग के टाइम मलाई चला लें मक्खन बनाने के लिए, तो काफ़ी अच्छा मक्खन निकलता है और बहुत आसानी से भी निकल जाता है, क्योंकि गर्मियों में मक्खन बड़े आसानी से निकलता है, मगर विंटर्स में काफ़ी परेशानी होती है, क्योंकि मलाई जो होती है वो बहुत ठंडी होती है। तो यहाँ देखें, लगभग मुझे दस मिनट लगे थे मलाई चलाने में और मक्खन भी आसानी से निकल गया था। तो उधर घी बन रहा है, मैंने मक्खन चढ़ा दिया है कढ़ाई में और गैस पर जब तक मक्खन वो मेल्ट होता है और घी बनता है तब तक यहाँ पर मैंने पोटैटो बॉईल कर लिए थे। मैं आलू के पराठे बनाऊंगी आज, क्योंकि बच्चों की फरमाइश थी कि मम्मा आज आलू के पराठे खाना है। तो सुबह सुबह ही मैंने पोटैटोज़ बॉईल करने के लिए रख दिए थे। वैसे भी सर्दियों में आलू के पराठे और अलग-अलग तरीके के पराठास जो हैं वो काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो बस मैं उधर आलू बॉईल कर रही हूँ और इधर घी निकल रहा है। तो मेरे बच्चे जो है वो आलू के पराठे बड़े शौक़ से खाते हैं and they are don't like any other parathas except aloo parathas. So बस बच्चों की फरमाइश थी और मैंने बस आलू के पराठे बनाना स्टार्ट कर दिए थे। तो यहाँ मैंने पोटैटोज़ बॉईल कर लिए हैं, लगभग पाँच छः आलू हैं बड़े साइज़ के। बॉईल करने के बाद मैं मैश कर लूँगी मैशर से, मैशर की हेल्प से। तो सिंपल ही मसाले यहाँ पे डालूँगी, ज़्यादा मसाले नहीं डालना है क्योंकि मेरे बच्चे ज़्यादा स्पाइसी फूड नहीं खा पाते हैं और ज़्यादा बच्चों को ज़्यादा स्पाइसी फूड खाना भी नहीं चाहिए क्योंकि नुकसान करता है ज़्यादा स्पाइसी।
तो यहाँ पर मैंने घी भी निकाल दिया है। ये देखिए इतनी मलाई से जो है अच्छा खासा घी निकल आता है माशाल्लाह से, और हमारे घर का ही यूज़ होता है घी। तो जो नीचे रह गया था घी थोड़ा सा वो मैं डेली यूज़ के लिए अपने अलग रख लूँगी, और बाकी घी जो है वो मैं अलग बॉक्सेस में करके रख देती हूँ जो डब्बे होते हैं। सो फ्रेंड, मेरे पास एक कमेंट आया था कि anjum आप कहाँ से हैं, तो मैं आपको बताती हूँ। एक्चुअली मैंने पहले की वीडियोस में भी बताया है, बट मेरे जो है न्यू फ्रेंड्स मुझसे जुड़े हैं। सो फ्रेंड, मैं इंडिया से हूँ, इंडिया में यूपी से। यूपी में बदायूं शहर है मेरा, डिस्ट्रिक्ट बदायूं। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है प्यारे प्यारे कमेंट आपके पढ़ने में और आपके क्वेश्चंस के आंसर देने में भी मुझे माशाल्लाह से बहुत अच्छा लगता है। आप ऐसे ही अपने कमेंट्स जो है वो करते रहा कीजिए। मेरी वीडियो में आपको कुछ पसंद आता है तो अपना फीडबैक ज़रूर दिया कीजिए। और चैनल पे अगर न्यू है आप लोग और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर लिया करें, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके टाइम पर। तो यहाँ पर बातों ही बातों में आलू भी ठंडे हो गए थे और <laughs> उधर जो है आलू के लिए मैंने मसाला भी तैयार कर लिया है। मैंने थोड़ी सी लगभग दो हरी मिर्चें ली हैं, क्योंकि स्पाइसी मुझे कम रखना है। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो ज़्यादा आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्चें, हरा धनिया लिया है और आलू, ये सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी मसाले, क्योंकि ये जो चॉपर है माशाल्लाह से इतना अच्छा है और बहुत अच्छा वर्क करता है ये। तो यहाँ पर इसमें जो है वो सारी चीज़ें चॉप भी हो जाती हैं और मिक्स भी हो जाती हैं अच्छी तरीके से। तो यहाँ मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है और थोड़ी सी रेड चिली पाउडर डालूँगी मैं। कश्मीरी रेड चिली पाउडर है ये, जिसमें स्पाइसी कम होता है। एंड सॉल्ट अपने हिसाब से डालें जैसा आपको पसंद है। थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर डालें और थोड़ा सा चाट मसाला, बस यही सामान जाएगा इसमें। सो थोड़ी सी स्पाइसेस से बड़ी ही टेस्टी सी आलू की फिलिंग बनके तैयार है, जो हम आलू के पराठे में भरने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं अच्छी तरीके से हैंड से इसे मिक्स कर लूँगी। <laughs> और यहाँ पर देखें मेरे हस्बैंड और बच्चे, यहाँ पर मस्ती चल रही है इनकी, क्योंकि उधर म्यूज़िक चल रहा था तो इधर जो है बच्चों ने डांस करना स्टार्ट कर दिया था। तो हस्बैंड बस आग जला रहे हैं क्योंकि ठंड इतनी है बहुत ज़्यादा, और बच्चों के साथ मस्ती भी कर रहे हैं। हाँ, मुझे एक बात और याद आई, इन सारे मसालों में मैंने प्याज भी डाली थी, तो प्याज भी ज़रूर डालें आप बारीक बारीक सी चॉप करके, क्योंकि चॉप बारीक बारीक हुई है तो वो पता नहीं चल रही है उसमें, बट प्याज भी है उसमें बारीक बारीक सी चॉप करके मैंने डाली थी धनिया और हरी मिर्चों के साथ। तो अनियन एंड ग्रीन कोरिएंडर और ग्रीन चिलीज़, ये सारी चीज़ें मैंने जो है वो मसालों में डाली थी। और बाकी जो है वो हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स गए हैं उसमें जो स्पाइसेस हैं। बढ़िया सी आलू की फीलिंग भरने के बाद हम इस तरीके से पहले हाथों की मदद से जो है वो थोड़ी थोड़ी रोटी को फैला लेंगे।
पराठे को जो हम बना रहे हैं। फिर उसके बाद उस पर बेलन चलाना चाहिए, जिससे जो है वो पराठा फटता नहीं है। और आलू आपके अगर अच्छी तरीके से मैश हुए हुए हैं तब भी आपका पराठा नहीं फटता है। जो उसमें आप आलू की फिलिंग भर रहे हैं उसमें जो है टुकड़े बड़े नहीं होने चाहिए आलूओं के, और ना ही ग्रीन चिलीज़ और जो आप उसमें अंदर फिलिंग कर रहे हैं। तो बारीक बारीक अगर चॉप किए हुई सारी चीज़ें होंगी, आलू बढ़िया से मैश किए हुए होंगे तो तभी पराठा नहीं फटता है। क्योंकि जो है पहले मुझे भी बड़ा ही हार्ड लगता था पराठा बनाना, ये कि मैं किस तरीके से बनाऊं। जब मैंने स्टार्ट किया थी कुकिंग करना, तो वो कहते हैं ना, जैसे जैसे आप काम करते रहें, धीरे धीरे काम करते रहने से सारे काम करने की आदत पड़ जाती है और हर काम आसान लगने लगता है। बस काम आसान लगने के लिए आपको उस काम में इंटरेस्ट होना भी बहुत ज़रूरी है। और यही चीज़ हम, मैं कहना चाहूँगी उन यूट्यूबर्स से जो वाई टी पर काम कर रहे हैं, आप अपना काम अपने इंटरेस्ट से करें, फुल इंटरेस्ट लेकर आप अगर अपना काम करेंगे तो आपको अपने काम में मज़ा आएगा। वो काम आप बर्डन लेकर ना करें कि अरे मेरे ऊपर बहुत बड़ा बोझ है, मुझे वीडियो बनानी है, वीडियो अपलोड करनी है, ये करना है। इस तरीके का बर्डन लेकर अगर आप करेंगे तो आपको जो है अपने काम में कभी सक्सेस नहीं मिल पाएगी। अपने काम में इंटरेस्ट लेकर अगर आप वो काम करेंगे तो देर से ही सही मगर आपको अपने काम में कामयाबी इंशाअल्लाह ज़रूर मिलेगी। सो, बस यहाँ पर मैं पराठे बना रही हूँ और उधर जो है वो हस्बैंड ने बच्चों को बैठा दिया है नाश्ता करने के लिए, क्योंकि उन्होंने आग भी जला दी, क्योंकि हमारी तरफ ठंड इतनी हो रही है कि बिना आग जलाए खाना पीना तो खाना बहुत ही मुश्किल रहता है। तो यहाँ बच्चों को ये देखिए बैठा दिया है और पराठा और सॉस के साथ एंजॉय कर रहे हैं अपना लंच। ये लंच और ब्रेकफास्ट दोनों ही हो गया, क्योंकि हम एक बार जो है वो चाय पी चुके हैं। चाय और ब्रेड लेते हैं सुबह में, तो अंडा ब्रेड और चाय मैंने दे दी थी बच्चों को। तो यहाँ पर लंच ही चल रहा है। और यहाँ पर ये देखिए अंगीठी पे आग जला दी है और बच्चे एंजॉय कर रहे हैं अपना लंच। और यहाँ पर मैं बना रही हूँ पराठे। सारे पराठे बनाने के बाद हम दोनों बैठकर अपना लंच करेंगे, क्योंकि हस्बैंड को कितनी भी भूख लगी हो बट वो वेट करते हैं कि मैं जब तक खाना प्रॉपर पूरी तरीके से ना बना लूँ। खाना बनाने के बाद साथ में बैठ के कंपनी देने वाला कोई होना चाहिए उन्हें, क्योंकि इस बिज़ी लाइफ में हम लोग अपने अपने वर्क में इतने बिज़ी रहते हैं, हस्बैंड अपने काम में बिज़ी रहते हैं, मैं अपने काम में बिज़ी रहती हूँ कि हम लोग अप मतलब पूरे दिन एक दूसरे को प्रॉपर टाइम दे ही नहीं पाते हैं। बट हम दोनों की पूरी कोशिश रहती है कि हम खाने के टाइम तो साथ में बैठकर खाना खाएं, जिससे दिल की बातें शेयर कर पाएँ। सो फ्रेंड, मैं अपनी वीडियो का एंड बस यही करती हूँ। और अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। व्लॉग में कुछ भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक डन तो ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलती हूँ नए व्लॉग में नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।